क्रिया कलाब 3 चित्र 3 बह के अनुसार अपने साथी के हाथ का उपरी हिस्सा बांध दें उसी हाथ को सीधा रखते हुए कसकर मुठी बांध कर 4-5 बार हिलाने कोहनी से मोड कर सीधा करें के लिए कहें अब उभरी हुई नेली नलियों पर चित्र के अनुसार अपनी अंगुलियों को रखें और दबाव डालते हुए एक अंगुली को कोहनी के तरफ तो एक को पंजे के तरफ सरकाएं क्या इनके बीच नीला रंग गायब हो गया? अब पंजे की तरफ से अंगुली को हटाएं फिर प्रयोक को दोरा कर कोहनी की तरफ की अंगुली को हटाएं रक्त किस तरफ बहता हुआ नजर आता है? इस प्रयोक से हारविन ने पाया और आपने भी देखा होगा कि rakt पंजे से कोहनी के तरफ नली में भरता हुआ नजर आता है अर्था निश्चित ही ये नलियां हमारे हिर्दे तक रakt का परीवन कर रही होंगी इस प्रयोक से हारवे ने पाया कि रakt पंजे से कोहनी की तरफ नलियों के द्वारा हिर्दे तक पहुंचता है उनके अनुसार शिरा, वेन वो नलियां हैं जिनसे रक्त हिर्दय की तरफ बहता है और धमनी, आटरी वे नलियां हैं जिनसे रक्त हिर्दय से शरीर के अन्य छेतरों तक बहता है उन्होंने सुझाया कि हमारे शरीर में रक्त का भाव एक चक्रिय परिपत में होता है शिरा और धमनियों के बीच के संपर्क मार्ग को हारवे दर्शा नहीं पाए पर उनकी उपस्तिती को उन्होंने सुझाया था बाद में इसकी पुष्टी केशिकाओं कैपिलरिस की खोज से हुई हमारे शरीर में कई जगा शिराओं को त्वचा के नीचे देखा जा सकता है उनमें बैता हुआ रक्त नीले रंग का प्रतित होता है पर वास्ताओं में यह रक्त गाड़े लाल रंग का होता है धमनियों में बैता हुआ रक्त सुर्ख लाल होता है धमनियों को कुछ ही जगों में महसूस कर सकते हैं जैसे कलाई, कोहनी, आदी क्योंकि कुछ धमनियां ही सत्ही अर्थात्वचा के ठीक नीचे पाई जाती है चलिए एक धमनी को महसूस करते हैं